भीमसेन, मैं चाहती हूँ कि तुम्हारे बाहुबल के वेग से थर्राकर संपूर्ण राक्षस इस पर्वत को छोड़ दें और दसों दिशाओं की शरण लें। नमस्कार। अगर आप किसी कारणवश मुझे सब्सक्राइब नहीं कर सकते तो लाइक अवश्य कीजिएगा। प्रश्न के रूप में अष्टिषेण का युधिष्ठिर के प्रति उपदेश। वैशंपायन जी कहते हैं, जन्मेजय राजश्री अष्टिषेण ने तपस्या द्वारा अपने सारे पाप दग्ध कर दिए थे। राजा युधिष्ठिर ने उनके पास जाकर बड़ी प्रसन्नता के साथ अपना नाम बताते हुए उनके चरणों में मस्तक रखकर प्रणाम किया। तदनंतर द्रौपदी, भीमसेन और परम तपस्वी nakul सहदेव ने ये सभी मस्तक झुकाकर उन राजर्षियों को चारों ओर से घेरकर खड़े होकर प्रणाम किया। उसी प्रकार Pandav ओं के पुरोहित धर्मज्ञ धौम्य जी कठोर व्रत का पालन करने वाले राजश्री अरिष्टिषेण के पास यथोचित शिष्टाचार के साथ उपस्थित हुए। उन धर्मज्ञ मुनि अरिष्टिषेण ने अपनी दिव्य दृष्टि से कुरुश्रेष्ठ Pandav ओं को जान लिया और कहा, आप लोग बैठे। महातपस्वी अरिष्टिषेण ने भाइयों सहित कुरुश्रेष्ठ युधिष्ठिर का यथोचित आदर सत्कार किया और जब वे बैठ गए तब उनके कुशल समाचार पूछे। कुंती नंदन, कभी झूठ की ओर तो तुम्हारा मन नहीं जाता? तुम धर्म में लगे रहते हो ना? माता पिता के प्रति जो तुम्हारी सेवावृत्ति होनी चाहिए वह है ना? उसमें शिथिलता तो नहीं आती? क्या तुमने समस्त गुरुजनों, बड़े बूढ़ों और विद्वानों का सदा समादर किया है? पार्थ, कभी पाप कर्मों में तो तुम्हारी रुचि नहीं होती? कुरुश्रेष्ठ, क्या तुम अपने उपकारी को उसके उपकार का यथोचित बदला देना जानते हो? क्या तुम्हें अपना अपकार करने वाले मनुष्य की उपेक्षा कर देने की कला का ज्ञान है? तुम अपनी बढ़ाई तो नहीं करते? क्या तुमसे यथायोग्य सम्मानित होकर साधु पुरुष तुम पर प्रसन्न होते हैं? क्या तुम वन में रहते हुए भी सदा धर्म का ही अनुसरण करते हो? पार्थ, तुम्हारे आचार व्यवहार से पुरोहित धौम्य जी को कलेश तो नहीं पहुंचता? कुंती नंदन, क्या तुम दान, धर्म, तप, शौच, सरलता और क्षमा आदि के द्वारा अपने बाप दादों में आचार व्यवहार का अनुसरण करते हो? पांडुनंदन, प्राचीन राजश्री जिस मार्ग से गए हैं उसी पर तुम भी चलते हो ना?
कहते हैं जब जब अपने अपने कुल में पुत्र अथवा नाती का जन्म होता है, तब तब पितृलोक में रहने वाले पितृ शोकमग्न होते हैं और हंसते भी हैं। शोक तो उन्हें यह सोचकर होता है कि क्या हमें इसके पाप में हिस्सा बटाना पड़ेगा, और हंसते इसलिए हैं कि क्या हमें इसके पुण्य का कुछ भाग मिलेगा। यदि ऐसा हो तो बड़ी अच्छी बात है। पार्थ, जिसके द्वारा पिता, माता, अग्नि, गुरु और आत्मा, इन पांचों का आदर होता है, वह सब लोक और परलोक दोनों को जीत लेता है। युधिष्ठिर ने कहा, भगवान आर्यचरण, आपने मुझे यह धर्म का निचोड़ बताया है। मैं अपनी शक्ति के अनुसार यथोचित रीति से विधिपूर्वक इसका पालन करता हूँ। अरिष्टिषेण बोले, पार्थ, पर्वों की संधि वेला में, पूर्णिमा तथा प्रतिपदा की संधि में बहुत से ऋषिगण आकाश मार्ग से उड़ते हुए आए थे और इस श्रेष्ठ पर्वत का सेवन करते हैं। उनमें से कितने तो केवल जल पीकर जीवन निर्वाह करते हैं और कितने केवल वायु पीकर रहते हैं। राजन, कितने ही किमपुरुष जाति के कामी अपनी कामनियों के साथ परस्पर अनुरक्त भाव से यहाँ क्रीड़ा के लिए आते हैं और पर्वत के शिखरों पर घूमते दिखाई देते हैं। कुंती कुमार, गंधर्वों और अप्सराओं के बहुत से गण यहाँ देखने में आते हैं। उनमें से कितने ही स्वच्छ वस्त्र धारण करते हैं और कितने ही रेशमी वस्त्रों से सुशोभित होते हैं। विद्याधरों के गण भी सुंदर फूलों के हार पहने अत्यंत मनोहर दिखाई देते हैं। इनके सिवा बड़े बड़े नागगण, सुपर्ण जातीय पक्षी तथा सर्प आदि भी दृष्टिगोचर होते हैं। पर्वों की संधि वेला में इस पर्वत के ऊपर भेरी, पर्ण, शंख और मृदंगों की ध्वनि सुनाई देती है। भरत कुलभूषण पांडवों, तुम्हें यहीं रहकर वह सब कुछ देखना या सुनना चाहिए। वहां पर्वत के ऊपर जाने का विचार तुम्हें किसी प्रकार भी नहीं करना चाहिए। भरत श्रेष्ठ, इससे आगे जाना असंभव है। वहां देवताओं की विहार स्थली है, वहां मनुष्यों की गति नहीं हो सकती। भारत, यहाँ थोड़ी सी भी चपलता करने वाले मनुष्य से सब प्राणी द्वेष करते हैं तथा राक्षस लोग उस पर प्रहार कर बैठते हैं। युधिष्ठिर, इस कैलाश के शिखर को लांघ जाने पर परम सिद्ध देवर्षियों की गति प्रकाशित होती है। शत्रुसूदन पार्थ, चपलतावश इससे आगे के मार्ग पर जाने वाले मनुष्य को राक्षसगण लोहे के शूल आदि से मारते हैं।
तात, पर्वों की संधि के समय यहाँ मनुष्यों पर सवार होने वाले कुबेर अप्सराओं से घिरकर अपने अतुल वैभव के साथ दिखाई देते हैं। यक्षों तथा राक्षसों के अधिपति कुबेर जब इस कैलाश शिखर पर विराजमान होते हैं, उस समय उदित हुए सूर्य की भांति शोभा पाते हैं। उस अवसर पर सब प्राणी उनका दर्शन करते हैं। भरत श्रेष्ठ पर्वत का यह शिखर देवताओं, दानवों, सिद्धों तथा कुबेर का क्रीड़ा कानन है। तात, पर्व संधि के समय गंधमादन पर्वत पर कुबेर की सेवा में उपस्थित हुए तुम्बुरु गंधर्वों के सामगान का स्वर स्पष्ट सुनाई देता है। तात युधिष्ठिर, इस प्रकार पर्व संधि काल में सब प्राणी यहाँ अनेक बार ऐसे ऐसे अद्भुत दृश्यों का दर्शन करते हैं। श्रेष्ठ पांडवों, जब तक तुम्हारी अर्जुन से भेंट ना हो, तब तक मुनियों के भोजन करने योग्य सरस फलों का उपभोग करते हुए तुम सब लोग यहाँ सानंद निवास करो। तात, यहाँ आने वाले लोगों को किसी प्रकार चपल नहीं होना चाहिए। तुम यहाँ अपनी इच्छा के अनुसार रहकर और श्रद्धा के अनुसार घूम फिरकर लौट जाओगे और शस्त्रों द्वारा जीती हुई पृथ्वी का पालन करोगे। जन्मेजय ने कहा, ब्राह्मण, गंधमादन पर्वत पर अर्शिषेण के आश्रम में मेरे समस्त पूर्व पितामह दिव्य पराक्रमी महामना Pandav कितने समय तक रहे? वे सभी महान पराक्रमी और अत्यंत बल पौरुष से संपन्न थे। वहां रहकर उन्होंने क्या किया? साधु शिरोमणि, वहां निवास करते समय विश्वविख्यात वीर महामना पांडवों के भोज्य पदार्थ क्या थे, यह बताने की कृपा कीजिए। आप मुझसे भीमसेन का पराक्रम विस्तार पूर्वक बताएं। उन महाबाहु ने हिमालय पर्वत के शिखर पर रहते समय कौन कौन सा कार्य किया था? द्विजश्रेष्ठ, उनका यक्षों के साथ फिर कोई युद्ध हुआ या नहीं? क्या कुबेर के साथ कभी उनकी भेंट हुई थी? क्योंकि अरिष्टसेन ने जैसा बताया था उसके अनुसार वहां कुबेर अवश्य आते रहे होंगे। तपोधन, मैं यह सब विस्तार के साथ सुनना चाहता हूं, क्योंकि पांडवों का चरित्र सुनने से मुझे तृप्ति नहीं होती। वैशंपायन जी ने कहा, राजन, अप्रतिम तेजस्वी अरिष्टसेन का यह अपने लिए हितकर वचन सुनकर भरत कुलभूषण पांडवों ने सदा उनके आदेश का उसी प्रकार पालन किया। वे हिमालय के शिखर पर निवास करते हुए मुनियों के खाने योग्य सरस फलों का और नाना प्रकार के पवित्र बिना हिंसा से प्राप्त मधु का भी भोजन करते थे। इस प्रकार भरत श्रेष्ठ Pandav वहां निवास करते थे। वहां निवास करते हुए उनका पांचवां वर्ष बीत गया।
उन दिनों वे लोमशी की कही हुई नाना प्रकार की कथाएं सुना करते थे। राजन, घटोत्कच यह कहकर कि मैं आवश्यकता के समय स्वयं उपस्थित हो जाऊंगा, सब राक्षसों के साथ पहले ही चला गया था। अरिष्टसेन के आश्रम में रहकर अत्यंत अद्भुत दृश्यों का अवलोकन करते हुए महामना पांडवों के अनेक मास व्यतीत हो गए। वहां रहकर क्रीड़ा विहार करते हुए उन पांडवों से महाभाग मुनि और चारण बहुत प्रसन्न थे। उनका अंतःकरण शुद्ध था और वे संयम नियम के साथ उत्तम व्रत का पालन करने वाले थे। एक दिन वे भी पांडवों से मिलने के लिए आए। भरत शिरोमणि पांडवों ने उनके साथ दिव्य चर्चा की। तदनंतर कुछ दिनों के बाद एक महान जलाशय में निवास करने वाले महानाग ऋद्धिमान को गरुड़ ने सहसा झपट्टा मारकर पकड़ लिया। उस समय वह महान पर्वत हिलने लगा। बड़े बड़े वृक्ष मिट्टी में मिल गए। वहां के समस्त प्राणियों तथा पांडवों ने इस अद्भुत घटना को प्रत्यक्ष देखा। तत्पश्चात उस उत्तम पर्वत के शिखर से पांडवों की ओर हवा का एक झोंका आया, जिसने वहां सब प्रकार के सुगंधित पुष्पों की बनी हुई सुंदर सी मालाएं लाकर बिखेर दी। पांडवों ने अपने सुहृदों के साथ जाकर उन मालाओं में गूंथे हुए दिव्य पुष्प देखे, जो पांच रंग के थे। यशस्विनी द्रौपदी ने भी उन फूलों को देखा। तदनंतर उसने समय पाकर पर्वत के एकांत प्रदेश में सुखपूर्वक बैठे हुए महाबाहु भीमसेन से कहा, भरतश्रेष्ठ, गरुड़ के पंख से उठी हुई वायु के वेग से उस दिन उस महान पर्वत से जो पांच रंग के फूल अश्वत्था नदी के तट पर गिराए गए थे, उन्हें सब प्राणियों ने प्रत्यक्ष देखा। मुझे याद है, खांडवन में तुम्हारे महामना भाई सत्यप्रतिज्ञ अर्जुन ने गंधर्वों, नागों, राक्षसों तथा देवराज इंद्र को भी युद्ध में आगे बढ़ने से रोक दिया था। बहुत से भयंकर मायावी राक्षस उनके हाथों मारे गए और उन्होंने गांडीव नामक धनुष प्राप्त किया था। आर्यपुत्र, तुम्हारा पराक्रम भी इंद्र के ही समान है। तुम्हारा तेज और बाहुबल भी महान है। वे दूसरों के लिए दुस्सह एवं दुर्दश है। भीमसेन, मैं चाहती हूँ कि तुम्हारे बाहुबल के वेग से थर्राकर संपूर्ण राक्षस इस पर्वत को छोड़ दें और दसों दिशाओं की शरण लें। तत्पश्चात विचित्र मालाधारी एवं शिव स्वरूप इस उत्तम शैल शिखर को तुम्हारे सब सुहृद भय और मोह से रहित होकर देखें। भीम, दीर्घकाल से मैं अपने मन में यही सोच रही थी, मैं तुम्हारे बाहुबल से सुरक्षित हो इस शैल शिखर का दर्शन करना चाहती हूँ।
द्रौपदी की यह बात सुनकर परंतप महाबाहु भीमसेन ने इसे अपने ऊपर आक्षेप हुआ सा समझा। जैसे अच्छा बैल अपने ऊपर चाबुक की मार नहीं सह सकता, उसी प्रकार यह आक्षेप उनसे नहीं सहा गया। उनकी चाल श्रेष्ठ सिंह के समान थी। वे सुंदर, उदार और कनक के समान कांतिमान थे। पांडुनंदन भी मनस्वी, बलवान, अभिमानी, मानी और शूरवीर थे। उनकी आँखें लाल थी, दोनों कंधे हृष्ट पुष्ट थे। उनका पराक्रम मतवाले गजराज के समान था। दांत सिंह के दाढ़ों की समानता करते थे। कंधे विशाल थे, वे शाल वृक्ष की भांति ऊँचे जान पड़ते थे। उनका हृदय महान था, सभी अंग मनोहर जान पड़ते थे। ग्रीवा शंख के समान थी और भुजाएँ बड़ी बड़ी वे सुवर्ण की पीठ वाले धनुष, खड़ग और तरकस पर बार बार हाथ फेरते थे। बलवान भीमसेन मदोन्मत सिंह और मद की धारा बहाने वाले गजराज की भांति भय और मोह से रहित हो उस पर्वत पर चढ़ने लगे। मदवर्षी कुंजर और मृगराज की भांति आते हुए धनुष बाणधारी भीमसेन को उस समय सब भूतों ने देखा। पांडुनंदन भीम गदा हाथ में लेकर द्रौपदी का हर्ष बढ़ाते हुए भय और घबराहट छोड़कर उस पर्वतराज पर चढ़ गए। वायुपुत्र कुंती कुमार भीमसेन को कभी ग्लानि, कातरता, व्याकुलता और मत्सरता आदि भाव नहीं छूते थे। वह पर्वत ऊँची ऊँची भूमियों से युक्त और देखने में भयंकर था। उसकी ऊंचाई कई ताड़ों के बराबर थी और उस पर चढ़ने के लिए एक ही मार्ग था। तो भी महाबली भीमसेन उसके शिखर पर चढ़ गए। पर्वत के शिखर पर आरूढ़ हो महाबली भीम, किन्नर, महानाग, मुनि, गंधर्व तथा राक्षसों का हर्ष बढ़ाने लगे। तदनंतर भरतश्रेष्ठ भीमसेन ने कुबेर का निवास स्थान देखा, जो सुवर्ण और स्फटिक मणि के बने हुए भवनों से विभूषित था। उसके चारों ओर सोने की चार दीवारी बनी थी। उसमें सब प्रकार के रत्न जड़े होने से उनकी प्रभा फैलती रहती थी। चार दीवारी के सब ओर सुंदर बगीचे थे। उस चार दीवारी की ऊंचाई पर्वत से भी अधिक थी। बहुत से भवनों और अटालिकाओं से उसकी बड़ी शोभा हो रही थी। द्वार, तोरण, बुर्ज और ध्वज समुदाय उसकी शोभा बढ़ा रहे थे। उस भवन में सब ओर कितनी ही विलासिनी अप्सराएँ नृत्य कर रही थी और हवा से फहराती हुई पताकाएँ उस भवन का अलंकार बनी हुई थी।
अपनी तिरछी की हुई बाहु से धनुष की नोक को स्थिर करके भीमसेन उस धनाध्यक्ष कुबेर के नगर को बड़े खेद के साथ देख रहे थे। गंधमादन से उठी हुई वायु संपूर्ण सुगंध की राशि लेकर समस्त प्राणियों को आनंदित करती हुई सुखद मंद गति से बह रही थी। वहां के अत्यंत शोभाशाली विविध वृक्ष नाना प्रकार की कांति से प्रकाशित हो रहे थे। उनकी मंजरियां विचित्र दिखाई देती थी। वे सब के सब अद्भुत और अकथनीय जान पड़ते थे। भरत श्रेष्ठ भीम ने राक्षसराज कुबेर के उस स्थान को रत्नों के समुदाय से सुशोभित तथा विचित्र मालाओं से विभूषित देखा। उनके हाथ में गदा, खड्ग और धनुष शोभा पा रहे थे। उन्होंने अपने जीवन का मोह सर्वथा त्याग दिया था। वे महाबाहु भीमसेन वहां पर्वत की भांति अविचल भाव से कुछ देर खड़े रहे। तत्पश्चात उन्होंने बड़े जोर से शंख बजाया, जिसकी आवाज शत्रुओं के रोंगटे खड़े कर देने वाली थी। फिर धनुष की टंकार करके समस्त प्राणियों को मोहित कर लिया। तब यक्ष, राक्षस और गंधर्व रोमांचित होकर उस शब्द को लक्ष्य करके पांडुनंदन भीमसेन के समीप दौड़े आए। उस समय गदा, परित, खड़ग, शूल, शक्ति और फरसे आदि अस्त्र शस्त्र उन यक्षों तथा राक्षसों के हाथों में आकर बड़ी चमक पैदा कर रहे थे। भारत तदनंतर उन यक्षों और गंधर्वों का भीमसेन के साथ युद्ध प्रारंभ हो गया। वे यक्ष और राक्षस बड़े मायावी थे। उनके चलाए हुए शूल, शक्ति और फरसों को भीमसेन ने भयानक वेगशाली भल्ल नामक बाणों द्वारा काट गिराया। वे राक्षस आकाश में उड़कर तथा भूतल पर खड़े होकर जोर जोर से गर्जना कर रहे थे। महाबली भीम ने बाणों की झड़ी लगाकर उनके शरीरों को अच्छी प्रकार छेद डाला। गदा और परित हाथ में लिए हुए राक्षसों के शरीर से महाबली भीम पर खून की बड़ी भारी वर्षा होने लगी तथा चारों ओर राक्षसों के शरीर से रक्त की कितनी ही धाराएं बह गईं। भीम के बाहुबल से छूटे हुए अस्त्र शस्त्रों द्वारा यक्षों तथा राक्षसों के शरीर और सिर कटे दिखाई दे रहे थे। जैसे बादल सूर्य को ढक लेते हैं, उसी प्रकार प्रियदर्शन पांडुपुत्र भीम को राक्षस ढक लेते हैं। यह सब प्राणियों ने प्रत्यक्ष देखा। तब सत्य पराक्रमी बलवान महाबाहु भीमसेन ने अपने शत्रुनाशक बाणों द्वारा समस्त शत्रुओं को उसी प्रकार ढक लिया जैसे सूर्य अपनी किरणों से संसार को ढक लेते हैं। सब ओर से गर्जन तर्जन करते हुए तथा बड़ी भयानक आवाज से चिंघाड़ते हुए सब राक्षसों ने भीमसेन के चित्त में तनिक भी घबराहट नहीं की।
जिनके सारे अंग विकृत एवं विकराल थे, वे यक्ष भीमसेन के भय से पीड़ित हो अपने बड़े बड़े आयुधों को इधर उधर फेंक कर भयंकर आर्तनाद करने लगे। सुदृढ़ धनुष वाले भीमसेन ने आतंकित हो वे यक्ष, राक्षस आदि योद्धा, गदा, शूल, खड़ग, शक्ति तथा परशु आदि अस्त्रों को वहीं छोड़कर दक्षिण दिशा की ओर भाग गए। वहां कुबेर के सखा राक्षस प्रवर मणिमान भी उपस्थित थे। उनके हाथों में त्रिशूल और गदा शोभा पा रही थी। उनकी छाती चौड़ी और बाहें विशाल थी। उन महाबली वीर ने वहां अपने अधिकार और पौरुष दोनों को प्रकट किया। उस समय अपने सैनिकों को रण से विमुख होते देख वे मुस्कुराते हुए उनसे बोले, अरे तुम बहुत बड़ी संख्या में होकर भी आज एक मनुष्य द्वारा युद्ध में पराजित हो गए। कुबेर भवन में धनाध्यक्ष के पास जाकर क्या कहोगे? ऐसा कहकर राक्षस मणिमान ने उन सबको लौटाया और हाथों में शक्ति, शूल तथा गदा लेकर भीमसेन पर धावा किया। मध्य की धारा बहाने वाले गजराज की भांति मणिमान को बड़े वेग से आता देख भीमसेन ने वत्सदंत नामक तीन बाणों द्वारा उनकी पसली में प्रहार किया। यह देख महाबली मणिमान भी रोष से आग बबूला हो बहुत बड़ी गदा लेकर उन्होंने भीमसेन पर चलाई। वह विशाल एवं महाभयंकर गदा आकाश में विद्युत की भांति चमक उठी। यह देख भीमसेन ने पत्थर पर रगड़कर तेज किए हुए बहुत से बाणों द्वारा उस पर आघात किया, परंतु वे सभी बाण मणिमान की गदा से टकराकर नष्ट हो गए। यद्यपि वे बड़े वेग से छूटे थे, तथापि गदा चलाने के अभ्यासी मणिमान की गदा के वेग को न सह सके। भयंकर महाबली महापराक्रमी भीमसेन गदा युद्ध की कला को जानते थे, अतः उन्होंने शत्रु के इस प्रहार को व्यर्थ कर दिया। तदनंतर बुद्धिमान राक्षस ने उसी समय सुवर्णमय दंड से विभूषित एवं लोहे की बनी हुई बड़ी भयानक शक्ति का प्रहार किया। वह अग्नि की ज्वाला के समान अत्यंत भयंकर शक्ति भयानक गड़गड़ाहट के साथ भीम की दाहिनी भुजा को छेद कर सहसा पृथ्वी पर गिर पड़ी। शक्ति की गहरी चोट लगने से महान धनुर्धर एवं अत्यंत पराक्रमी कुंती कुमार भीम के नेत्र क्रोध से व्याकुल हो उठे और उन्होंने एक ऐसी गदा हाथ में ली जो शत्रुओं का भय बढ़ाने वाली थी। उसके ऊपर सोने के पत्र जड़े थे। वह सारी की सारी लोहे की बनी हुई थी और शत्रुओं को नष्ट करने में समर्थ थी। उसे लेकर भीमसेन विकट गर्जना करते हुए बड़े वेग से महाबली मणिमान की ओर दौड़े।
उधर मणिमान ने भी सिंहनाद करते हुए एक चमचमाता हुआ महान त्रिशूल हाथ में लिया और बड़े वेग से भीमसेन पर चलाया। परंतु गदा युद्ध में कुशल भीम ने गदा के अग्रभाग से उस त्रिशूल के टुकड़े टुकड़े करके मणिमान को मारने के लिए उस पर धावा किया। जैसे किसी सर्प के प्राण लेने के लिए गरुड़ उस पर टूट पड़ते हैं। महाबाहु भीम ने युद्ध के मुहाने पर गर्जना करते हुए सहसा आकाश में उछलकर गदा घुमाई और उसे वायु के समान वेग से मणिमान पर दे मारा। मानो देवराज इंद्र ने किसी दैत्य पर वज्र का प्रहार किया हो। वह गदा उस राक्षस के प्राण लेकर भूमि पर मूर्तिमती कृत्या के समान गिर पड़ी। भीमसेन के द्वारा मारे गए उस भयानक शक्तिशाली राक्षस को सब प्राणियों ने प्रत्यक्ष देखा। मानो सिंह ने किसी सांड को मार गिराया हो। उसे मारकर पृथ्वी पर गिरा देख मरने से बचे हुए निशाचर भयंकर आर्तनाद करते हुए पूर्व दिशा की ओर भाग चले। वैशंपायन जी कहते हैं, जन्मेजय उस समय उस पर्वत की गुफा नाना प्रकार के शब्दों से प्रतिध्वनित हो रही थी। वह प्रतिध्वनि सुनकर अजातशत्रु कुंती कुमार युधिष्ठिर दोनों मातृपुत्र nakul सहदेव, पुरोहित धौम्य, द्रौपदी और समस्त ब्राह्मण एवं सुहृद वे सभी भीमसेन को न देखने के कारण बहुत उदास हो गए। तब वे महारथी शूरवीर द्रौपदी को अरिष्टिषेण की देखरेख में सौंपकर हाथों में अस्त्र शस्त्र लिए एक साथ पर्वत पर चढ़ गए। तदनंतर शत्रुओं का दमन करने वाले वे महान धनुर्धर एवं महारथी वीर उस पर्वत के शिखर पर पहुंचकर जब इधर उधर दृष्टिपात करने लगे, तब उन्हें भीमसेन दिखाई दिए। साथ ही उन्होंने भीमसेन के द्वारा मार गिराए हुए महान शक्तिशाली तथा परम उत्साही विशालकाय राक्षस भी देखे, जिनमें से कुछ छटपटा रहे थे और कुछ मृत पड़े थे। उस समय गदा, खड्ग और धनुष धारण किए महाबाहु भीमसेन समर भूमि में संपूर्ण दानवों का संहार करके खड़े हुए देवराज इंद्र के समान शोभा पा रहे थे। तब वे उत्तम आश्रय को प्राप्त हुए महारथी Pandav भाई भीमसेन को हृदय से लगाकर उनके पास ही बैठ गए। जैसे महान भाग्यशाली देवश्रेष्ठ इंद्र आदि लोकपालों के द्वारा स्वर्गलोक की शोभा होती है, उसी प्रकार उन चारों महान धनुर्धर बंधुओं से उस समय वह पर्वत शिखर सुशोभित हो रहा था। राजा युधिष्ठिर ने कुबेर का भवन देखकर और मारे गए राक्षसों की ओर दृष्टिपात करके अपने पास बैठे हुए भाई भीमसेन से कहा, वीर भीमसेन, तुमने दुस्साहसवश अथवा मोह के कारण जो यह पाप कर्म किया है, वह मुनिवृत्ति से रहने वाले तुम्हारे अनुरूप नहीं है। राक्षसों का यह संहार व्यर्थ ही किया गया। भीमसेन, धर्मज्ञ पुरुष यह जानते और मानते हैं कि राजद्रोह का कार्य नहीं करना चाहिए, परंतु तुमने तो न केवल राजद्रोह का अपितु देवताओं की भी द्रोह का कार्य किया है। पार्थ, जो अर्थ और धर्म का अनादर करके पाप में मन लगाता है, उसे अपने पाप कर्मों का फल अवश्य प्राप्त होता है। यदि तुम वही कार्य करना चाहते हो जो मुझे प्रिय लगे, तो आज से फिर कभी ऐसा काम तुम्हें नहीं करना चाहिए। वैशंपायन जी कहते हैं, जन्मेजय धर्मात्मा भाई महातेजस्वी कुंती पुत्र युधिष्ठिर अर्थ तत्व के विभाग को ठीक ठीक जानने वाले थे। वे धर्म से कभी च्युत न होने वाले अपने भाई भीमसेन से उपर्युक्त बातें कहकर चुप हो गए और उसी विषय पर बार बार विचार करने लगे। उधर भीमसेन की मार से बचे हुए राक्षस एक साथ हो कुबेर के भवन में गए। वे महान वेगशाली तो थे ही, तीव्र गति से धनाध्यक्ष के महल में पहुंचकर भयंकर आर्तनाद करने लगे। भीमसेन का भय उस समय भी उन्हें पीड़ा दे रहा था। वे अपने अस्त्र शस्त्र छोड़ चुके थे एवं थके हुए थे। उनके कवच खून से लथपथ हो रहे थे। राजन, उनके सिर के बाल बिखरे हुए। वे राक्षस यक्ष राजा कुबेर से इस प्रकार बोले, देव, आपके भी सभी राक्षस जो युद्ध में सदा आगे रहते और गदा, परिध, खड़ग, तोमर तथा प्रास आदि की युद्ध में कुशल थे, मार डाले गए। धनेश्वर, एक मनुष्य ने बलपूर्वक इस पर्वत को रौंद डाला और युद्ध में क्रोधवश नामक राक्षस गणों को मार भगाया है। नरेश्वर, राक्षसों और यक्षों में जो प्रमुख वीर थे, वे आज उत्साह शून्य तथा निष्प्राण होकर रणभूमि में सो रहे हैं। हम लोग उसकी कृपा प्रसाद से छूट गए हैं, परंतु आपके सखा राक्षस मणिमान मार डाले गए हैं। यह सब कार्य एक मनुष्य ने किया। इसके बाद जो करना उचित हो वह कीजिए। राक्षसों की यह बात सुनकर समस्त यक्षगणों के स्वामी कुबेर कुपित हो उठे। क्रोध से उनकी आंखें लाल लाल हो गईं। वे सहसा बोल उठे, यह कैसे संभव हुआ? भीम ने यह दूसरा अपराध किया है। यह सुनकर धनाध्यक्ष यक्षराज ने क्रोध की सीमा न रही। उन्होंने तुरंत आज्ञा दी, रथ जोत कर ले आओ।
फिर तो सेवकों ने सुनहरे बादलों की घटा के सदृश विशाल पर्वत शिखर के समान ऊँचा रथ जोतकर तैयार किया। उसमें सुवर्ण मालाओं से विभूषित गंधर्व देशीय घोड़े जुते हुए थे। वे सर्वगुण संपन्न, उत्तम अश्व, तेजस्वी बलवान और अश्वोचित गुणों से युक्त थे। उनकी आँखें निर्मल थी और उन्हें नाना प्रकार के रत्नमय आभूषण पहनाए गए थे। रथ में जुते हुए वे शोभाशाली अश्व शीघ्रगामी थे। उन्हें देखकर ऐसा जान पड़ता था, मानो वे अभी सब कुछ लांग जाएँगे। उन अश्वों के हिनहिनाने की आवाज़ विजय की सूचना देने वाली थी। उनमें से प्रत्येक अश्व स्वयं हिनहिनाकर दूसरे को भी उसके लिए प्रेरणा देता था। उस विशाल रथ पर आरूढ़ हो महातेजस्वी राजाधिराज भगवान कुबेर देवताओं और गंधर्वों के मुख से अपनी स्तुति सुनते हुए चले जा रहे थे। धन अध्यक्ष महामना कुबेर के प्रस्थान करने पर समस्त यक्ष भी उसके साथ चले। उन सब के नेत्र लाल थे, शरीर की कांति सुवर्ण के समान थी। वे सभी महाकाय और महाबली थे। वे सब तलवार बांधे अस्त्र शस्त्रों से सुसज्जित थे। उनकी संख्या एक हज़ार से कम नहीं थी। वे महान वेगशाली यक्ष आकाश में उड़ते हुए गंधमादन पर्वत पर आए। मानो समूचे आकाश मंडल को खींचे ले जा रहे हैं। धनाध्यक्ष कुबेर के द्वारा पालित घोड़ों के उस महासमुदाय को तथा यक्ष राक्षसों से घिरे हुए प्रियदर्शन महामना कुबेर को भी पांडवों ने देखा। देखकर उनके अंगों में रोमांच हो आया। इधर कुबेर भी धनुष और तलवार लिए शक्तिशाली महारथी पांडुपुत्रों को देखकर बड़े प्रसन्न हुए। कुबेर देवताओं का कार्य सिद्ध करना चाहते थे, इसलिए मन ही मन पांडवों से बहुत संतुष्ट थे। वे कुबेर आदि तीव्र वेगशाली यक्ष राक्षस पक्षी की तरह उड़कर गंधमादन पर्वत के शिखर पर आए और पांडवों के समीप खड़े हो गए। जन्मेजय पांडवों के प्रति कुबेर का मन प्रसन्न देखकर यक्ष और गंधर्व निर्विकार भाव से खड़े रहे। धर्मज्ञ धर्मपुत्र युधिष्ठिर, nakul और सहदेव, ये महारथी महामना Pandav भगवान कुबेर को प्रणाम करके अपने को अपराधी सा मानते हुए उन्हें सब ओर से घेर कर हाथ जोड़े खड़े रहे। धनाध्यक्ष कुबेर विश्वकर्मा के बनाए हुए सुंदर एवं श्रेष्ठ विमान पुष्पक पर विराजमान थे। वह विमान विचित्र निर्माण कौशल की पराकाष्ठा था। विमान पर बैठे हुए कुबेर के पास कील जैसी कान वाले तीव्र वेगशाली विशालकाय सहस्त्रों यक्ष राक्षस भी बैठे थे। जैसे देवता इंद्र को घेर कर खड़े होते हैं, उसी प्रकार सैकड़ों गंधर्व और अप्सराओं के गण कुबेर को सब ओर से घेर कर खड़े थे।
अपने मस्तक पर सुवर्ण की सुंदर माला धारण किए और हाथों में खड़ग, पाश तथा धनुष लिए भीमसेन धनाध्यक्ष कुबेर की ओर देख रहे थे। भीमसेन को राक्षसों ने बहुत घायल कर दिया था। उस अवस्था में भी कुबेर को देखकर उनके मन में तनिक भी ग्लानि नहीं होती थी। भीमसेन हाथों में तीखे बाण लिए उस समय भी युद्ध के लिए तैयार खड़े थे। यह देख नरवाहन कुबेर ने धर्मपुत्र युधिष्ठिर से कहा, कुंती नंदन, तुम सदा सब प्राणियों के हित में तत्पर रहते हो। यह बात सब प्राणी जानते हैं। अतः तुम अपने भाइयों के साथ इस शैल शिखर पर निर्भय होकर रहो। पांडुनंदन, तुम्हें भीमसेन पर क्रोध नहीं करना चाहिए। ये यक्ष और राक्षस काल के द्वारा पहले ही मारे गए थे। तुम्हारे भाई तो इसमें निमित्त मात्र ही था। भीमसेन ने जो यह दुस्साहस का कार्य किया, इसके लिए तुम्हें लज्जित नहीं होना चाहिए, क्योंकि यक्ष तथा राक्षसों का यह विनाश देवताओं को पहले ही प्रत्यक्ष हो चुका था। भरत श्रेष्ठ, भीमसेन पर मेरा क्रोध नहीं है, मैं इन पर प्रसन्न हूँ। भीमसेन के कार्य से मुझे पहले भी प्रसन्नता प्राप्त हो चुकी है। वैशंपायन जी कहते हैं, जन्मेजय राजा युधिष्ठिर से ऐसा कहकर कुबेर ने भीमसेन से कहा, तात, कुरुश्रेष्ठ भीम, तुमने द्रौपदी के लिए जो यह साहसपूर्ण कार्य किया है, इसके लिए मेरे मन में कोई विचार नहीं है। तुमने मेरी तथा देवताओं की अवहेलना करके अपने बाहुबल के भरोसे यक्षों तथा राक्षसों का विनाश किया है। इससे तुम पर मैं बहुत प्रसन्न हूँ। वृकोदर, आज मैं एक भयंकर शाप से छूट गया हूँ। पूर्व काल की बात है, महर्षि अगस्त्य ने किसी अपराध पर कुपित हो मुझे शाप दे दिया था। उसका तुम्हारे द्वारा निराकरण हुआ है। पांडवनंदन, मुझे पूर्व काल से ही यह दुख देखना बनता था। इसमें तुम्हारा किसी तरह भी कोई अपराध नहीं है। युधिष्ठिर ने कहा, भगवान, महात्मा अगस्त्य ने आपको कैसे शाप दे दिया? देव, आपको शाप मिलने का क्या कारण है? यह मैं सुनना चाहता हूँ। मुझे इस बात के लिए बड़ा आश्चर्य होता है कि उन बुद्धिमान महर्षि के क्रोध से आप उसी समय अपने सेवकों और सैनिकों सहित जलकर भस्म क्यों नहीं हो गए? कुबेर बोले, नरेश्वर, प्राचीन काल में कुशवती में देवताओं की मंत्रणा सभा बैठी थी। उसमें मुझे भी बुलाया गया था। मैं तीन सौ महापद्म यक्षों के साथ वहाँ गया।
वे भयानक यक्ष नाना प्रकार के अस्त्र शस्त्र लिए हुए थे। रास्ते में मुझे मुनिश्रेष्ठ अगस्त्य दिखाई दिए, जो यमुना के तट पर कठोर तपस्या कर रहे थे। वह प्रदेश भांति भांति के पक्षियों से व्याप्त और विकसित वृक्षावलियों से सुशोभित था। महर्षि अगस्त्य अपनी दोनों बाहें ऊपर उठाए सूर्य की ओर मुंह करके खड़े थे। वे तेजोराशि महात्मा प्रज्वलित अग्नि के समान उद्दीप्त हो रहे थे। राजन, उन्हें देखकर ही मेरे एक मित्र राक्षस राज श्री मणिमान ने मूर्खता, अज्ञान, अभिमान एवं मोह के कारण आकाश से उन महर्षि के मस्तक पर थूक दिया। तब वे क्रोध से मानो सारी दिशाओं को दग्ध करते हुए मुझसे इस प्रकार बोले, धनेश्वर, तुम्हारे इस दुष्टात्मा सखा ने मेरी अवहेलना करके तुम्हारे देखते देखते जो मेरा इस प्रकार तिरस्कार किया है, उसके फलस्वरूप इन समस्त सैनिकों के साथ यह एक मनुष्य के हाथों से मारा जाएगा। तुम्हारी बुद्धि खोटी हो गई है, अतः इन सब सैनिकों के मारे जाने पर उनके लिए दुख उठाने के पश्चात तुम फिर उसी मनुष्य का दर्शन करके मेरे शाप एवं पाप से छुटकारा पा सकोगे। इन सैनिकों में से जो तुम्हारी आज्ञा का पालन करेगा वह पुत्र पौत्र तथा सेना पर लागू होने वाले इस भयंकर शाप के प्रभाव से अलग रहेगा। महाराज युधिष्ठिर, पूर्व काल में उन मुनिश्रेष्ठ अगस्त्य से यही शाप मुझे प्राप्त हुआ था, जिससे तुम्हारे भाई भीमसेन ने छुटकारा दिलाया है। नमस्कार, मैं Abha Sharma Jawas. यदि आपको मेरा ये प्रयत्न सराहनीय लगा हो तो मुझे सब्सक्राइब करके प्रोत्साहित करें।